दूध वाली चाय है तो दूध यहाँ का मिल जाता है आप लोगों को?
जी। जी, पैकेट वाला मँगवाते हैं।
हाँ, तो बहुत मीठी चाय पीते हैं आप।
भूले तो नहीं होंगे ये तस्वीरें। बीते दिनों Ayodhya दौरे पर Pm modi अचानक से एक महिला के घर पहुंच गए। तस्वीरों ने सबको चौंकाया तो खबरें बनी। लोगों ने कहा Pm modi ने चाय पीकर एक अलग संदेश देने की कोशिश की। इसकी दो वजहें बताई गईं। पहली ये कि Meera SC समुदाय से आती हैं, दूसरी ये कि वो उज्ज्वला योजना की 10 करोड़वीं लाभार्थी हैं। Meera Manjhi के घर के साथ योजना और सामाजिक समीकरण की भी चर्चा हुई। अब प्रधानमंत्री ने चिट्ठी और गिफ्ट भी भेजा है। खत में पीएम ने Meera Manjhi और उनके परिवार के सभी सदस्यों को नव वर्ष 2024 की हार्दिक शुभकामनाएं दी हैं। पीएम की तरफ से भेजे गए गिफ्ट्स में चाय सेट, ड्राइंग बुक, कुछ कलर्स और अन्य कई चीजें हैं। सोशल मीडिया पर शेयर की जा रही तस्वीरों में Meera Manjhi और उनके परिवार वाले लेटर और गिफ्ट्स के साथ नजर आ रहे हैं। ये खत 2 जनवरी को भेजा गया है। आज तस्वीरें आई हैं। Pm modi ने लिखा, श्रीमती मीरा देवी जी, आपको और परिवार के सभी सदस्यों को नव वर्ष 2024 की हार्दिक शुभकामनाएं। प्रभु श्री राम की पावन नगरी Ayodhya में आप और आपके परिवार के सदस्यों के साथ मुलाकात और आपके द्वारा बनाई गई चाय पीकर बहुत प्रसन्नता हुई। Ayodhya से आने के बाद मैंने कई टीवी चैनलों पर आपका इंटरव्यू देखा। उनमें आपका और परिवार के अन्य सदस्यों का आत्मविश्वास और जितने सरल व सहज ढंग से आप लोगों ने अपने अनुभवों को साझा किया, वह देखकर अच्छा लगा। खत में पीएम ने आगे लिखा, आप जैसे मेरे करोड़ों परिवारजनों के चेहरों की ये मुस्कान ही मेरी पूंजी है, सबसे बड़ा संतोष है जो मुझे देश के लिए जी जान से कार्य करने की नई ऊर्जा देता है। आपका उज्ज्वला योजना की 10 करोड़वीं लाभार्थी बनना एक आंकड़ा भर नहीं है, बल्कि मैं इसे करोड़ों देशवासियों के बड़े-बड़े सपनों और संकल्पों के पूर्ण होने की एक कड़ी के रूप में देखता हूँ। पीएम ने यह भी लिखा कि मुझे पूर्ण विश्वास है कि अमृत काल में आप जैसे आकांक्षा से परिपूर्ण करोड़ों देशवासियों की जीवटता और उत्साह एक भव्य व विकसित भारत के निर्माण के हमारे लक्ष्य को सिद्ध करने में अहम भूमिका निभाएगा। बच्चों को स्नेह व परिवार के अच्छे स्वास्थ्य और उज्जवल भविष्य की कामना सहित आपका नरेंद्र मोदी। सरकारी Twitter हैंडल्स पर चिट्ठी तो साझा की गई, मगर बाद में गिफ्ट्स की तस्वीरें भी सामने आई। बता दें कि बीते 30 दिसंबर को Pm modi यूपी के Ayodhya पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने इंटरनेशनल एयरपोर्ट स्टेशन के अलावा 15,700 करोड़ रुपए की अन्य योजनाओं का लोकार्पण और शिलान्यास किया था। इस दौरान Pm modi Meera Manjhi के घर भी गए थे। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर भी काफी वायरल हुआ था। ये भी बता दें कि 22 जनवरी को Ayodhya में बड़ा कार्यक्रम होना है। राम मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा होनी है। आप इस पूरी खबर को कैसे देखते हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। ये खबर आपके लिए मैंने ही लिखी थी। नमस्ते, मेरा नाम है उपासना और आप देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।